नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। Rajya Sabha मतदान क्या इंडिया अलायंस को झटका? दूसरा, क्यों बीजेपी 370 सीट के साथ 50% वोट भी चाहती है? और तीसरा, जयशंकर जी, निर्मला सीतारमन जी को क्या बीजेपी निपटाना चाहती है? इन तीनों विषयों पर बात करने से पहले आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें आर्थिक सहयोग के रूप में देनी होती है और अगर आप हर महीने का फाइनेंशियल कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम एक बार एक मुश्त भी हमारा आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। उसकी डिटेल नीचे दिए गए हैं और आपके इस आर्थिक सहयोग से हमें चैनल चलाने में आसानी रहती है। तो सबसे पहली बात, Rajya Sabha मतदान में इंडिया अलायंस को झटका। कुल 55 सीटें करीब Rajya Sabha की इस समय खाली हुई थी, जिसको फरवरी में भरना था। 40 सीटें के, के आसपास निर्व-, निर्विरोध हो गया, क्योंकि उतने ही नंबर ऑफ कैंडिडेट जितने थे, नंबर ऑफ वैकेंसी जितनी थी उतने ही कैंडिडेट थे, तो वो अपने आप अनाउंस। 15 सीटों पे मतदान होना था। ये 15 सीटें थी, 10 उत्तर प्रदेश, 4 कर्नाटका और 1 हिमाचल प्रदेश। मतदान इसलिए होना था कि यहाँ पे जैसे उत्तर प्रदेश में 10 की जगह 11 कैंडिडेट्स थे, तो एक किसी कैंडिडेट को बाहर जाना होगा। उसी तरह से कर्नाटक में 4 की जगह 5 कैंडिडेट थे और हिमाचल प्रदेश में 1 की जगह 2 कैंडिडेट थे। पहले उत्तर प्रदेश की बात कर लें, क्योंकि सबसे बड़ा राज्य है, तो इसलिए यहाँ की, अ, बात करना भी ठीक होगा। उत्तर प्रदेश से 10, अ, सीटें Rajya Sabha में जानी थी। उसमें जरा थोड़ा सा कुछ चीजें, एक चीज समझ लीजिए। 37 वोट, 37 वोट्स फर्स्ट राउंड, एक राउंड में जो कैंडिडेट क्लियर कट जीत जाए उसको चाहिए होते हैं। उसका, उसका कारण यह है कि चार सौ, चार सौ दो या चा-, 403 सीटें हैं, तो 37 इंटू 370 हो गया। जो बाकी कैंडिडेट होते हैं उनको सेकंड राउंड या थर्ड राउंड के प्रेफरेंस होता है। अगर 10 होते तब कोई वोट नहीं होता। समाजवादी पार्टी ने अपने 3 कैंडिडेट उतारे थे, तो वो रामजी लाल सुमन जी नंबर 1, जया बा-, बच्चन जी नंबर 2 और आलोक रंजन जी नंबर 3 कैंडिडेट थे उसके। भाजपा ने 8 कैंडिडेट उतारे, तो भाजपा को अपने 8वें कैंडिडेट के लिए और समाजवादी पार्टी को अपने तीसरे कैंडिडेट के लिए वो नंबर्स नहीं थे, मतलब 37 के नंबर दोनों के पास नहीं थे, तो उनको बाहर के सपोर्ट पे डिपेंडेंट दोनों लोग थे।
ऐसी स्थिति में जो सबसे पहली, पहला जिसको झटका कह लीजिए या जहां से बातचीत शुरू, वो जयंत चौधरी का हुआ। जयंत चौधरी, हालांकि पिछला जब राज्यसभा चुनाव हुआ था तो उनके पास ग्यारह ही विधायक थे, लेकिन बाकी जो छब्बीस विधायक थे वो समाजवादी पार्टी के लोगों ने ही उनको वोट देके उनको राज्यसभा भेजने का काम किया था। तो इस समय क्या हुआ कि जयंत चौधरी जी के इंडिया गठबंधन कह लीजिए या Akhilesh Yadav जी और समाजवादी अभी से बाहर निकल के, हालांकि वो ये था कि वो एनडीए में जा रहे हैं, बीजेपी के साथ जा रहे हैं, लेकिन वो अभी भी वेटिंग में है, वो अभी आरएसी भी नहीं हुए, अभी भी वो ट्रेन में चढ़ नहीं पाए। आरएसी हो जाता है तो आप चढ़ जाता है, आपकी बर्थ पक्की हो जाती है। तो अभी वो वेटिंग है, उनका वेटिंग कंफर्म होगा कि नहीं होगा, लोगों को बहुत उम्मीद है कि उनका वेटिंग कंफर्म हो जाएगा, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं होगा। तो मामला वहां से शुरू हुआ जब उनके ग्यारह विधायक आरएलडी के अलाइन हो गए बीजेपी के साथ। तो वो Akhilesh Yadav जी के लिए या समाजवादी पार्टी के लिए एक मेजर सेटबैक था, नहीं तो अगर वो लोग ग्यारह होते तब इनको कोई जरूरत नहीं थी किसी और की। दूसरा एक क्या हुआ कि एक बीजेपी ने जो अपना आठवां कैंडिडेट दिया, ये ज्यादातर जगह होता है, ये राजस्थान में भी हुआ था, ये पैसे वाले को दिया। पैसे वाले को एक और भाषा में कुछ और भी नाम से बोला जाता है, मैं वो नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन जैसे अगर आपको याद हो तो राजस्थान में वो चंद्रा साहब, जी टीवी वाले सुभाष चंद्रा जी, उनको बना दिया गया था, हार गए थे। अब यहाँ पे संजय सेठ साहब है, संजय सेठ पहले समाजवादी पार्टी में रहे, उनका मुख्य काम पैसा मैनेज करना ही है। कंट्रैक्टर हैं तो वो मेरे ख्याल में उनका जो सिस्टम होगा उस सिस्टम में उन्होंने बना लिया होगा। जैसे बहुत से लोग ये होता है ना कि धर्म के नाम पे अगर जो मेरी कमाई है उसका दो परसेंट, तो उन्होंने बना लिया होगा कि जो उनकी कंट्रैक्टरी का ठेका आता है उसका इतना परसेंट तो हम पॉलिटिकल बॉसेस को देते रहेंगे। पॉलिटिकल बॉसेस भी खुश, संजय सेठ भी खुश, सब लोग खुश। तो संजय सेठ जी आ गए। अब मुकाबला किससे है? आलोक रंजन जी से है। मैं थोड़ा मैं थोड़ा वोटिंग से पहले आपसे एक बात और चर्चा कर लेना चाह रहा हूं। मतलब इस समय लोग दुखी हैं, ये हैं, वो अलग बात हो जाएगी, लेकिन कैंडिडेट कैंडिडेट के बारे में भी हम लोग आगे बात कर लेंगे थोड़ा। जो समाजवादी पार्टी को छोड़ के जो लोग उधर क्रॉस वोटिंग करने की जो खबर आई है, अभय सिंह, राकेश प्रताप सिंह, राकेश पांडे, लेकिन जो थोड़ा एक एक ऐसे व्यक्ति जो मनोज पांडे, उनके चीफ विप थे, आज सुबह तक चीफ विप थे। हालांकि बहुत से लोग अब कह रहे हैं कि अटकल पहले से थी, लेकिन जो उनका चीफ विप उसको बनाते हैं जो बहुत विश्वसनीय हो, जो वो वो आज सुबह तक चीफ विप थे, वो छोड़ के चले गए। उनके बारे में कहा जा रहा है कि शायद वो रायबरेली से टिकट मांग रहे हैं लोकसभा, और वहां से उनको लड़ाया जाएगा। कुछ लोगों के बारे में मुझे कोई आश्चर्य नहीं, उमाशंकर सिंह बीएसपी के विधायक हैं, तो मायावती जी तो कहीं से भी ये नहीं है कि वो बीजेपी के, वो बीजेपी के साथ अलाइंड है उनकी पार्टी, तो कोई वो बहुत वो नहीं है। दूसरा, कुछ लोग कह रहे हैं कि राजा भैया और उनके जो दो वहाँ हैं उन लोगों ने बीजेपी को वोट दिया। राजा भैया को बीजेपी को ही वोट देना था। ये मालूम नहीं कैसे लोगों को गलतफहमी थी कि राजा भैया के घर पे वो नरेश उत्तम पटेल और कौन-कौन गए थे बातचीत करने और राजा भैया बिल्कुल एनडीए में आ जाएंगे। राजा भैया क्यों एनडीए में आ जाएंगे? अगर Akhilesh Yadav जी ये कहते हैं अपने उसमें कि कौन राजा भैया, तो बहुत से लोग इन सब चीजों को भूल भी जाते हैं, लेकिन जो राजा भैया का मेरे ख्याल में जो उनका ओवरऑल पर्सोना है उसमें वो भूलते नहीं। इस बात को कैसे कोई भूल सकता है कि कौन राजा भैया? अगर Akhilesh Yadav कह रहे हैं तो राजा भैया क्यों इनके साथ आएंगे? पल्लवी पटेल के बारे में बहुत कस के हल्ला मच गया था कि पल्लवी पटेल जा रही, पल्लवी पटेल जा रही, लेकिन वो थोड़ा मुश्किल इसलिए है पल्लवी पटेल का जाना। अगर पल्लवी पटेल को बीजेपी में ही जाना है तो उनकी तो बड़ी बहन, उनकी हाँ बड़ी बहन तो है ही ना वहां, तो उनकी माता जी और उनको केवल स्विच स्विच करना है उस तरफ, तो वो काहे के लिए वाया बीजेपी का रूट लेंगी? जो मेरे ख्याल में जैसी बात है, और पल्लवी पटेल ने बाहर आके बयान भी दिया कि भाई भाई बहन का झगड़ा होता रहता है, इसमें कौन सी दिक्कत है। वो थोड़ा प्रेशर वेशर जो बनाया जाना है कि कृष्णा पटेल जी को कहीं ना कहीं अकोमोडेट कर दिया जाए, मुख्य बात यह है। अब उत्तर प्रदेश के अलावा मैं कर्नाटका की भी बात कर लूं। कर्नाटका में चार सीटें हैं, तीन Congress के कैंडिडेट हैं, एक जेडीएस का है और एक बीजेपी का है। अब बीजेपी जेडीएस के साथ मिलकर Congress के तीसरे कैंडिडेट को हराने के चक्कर में है, लेकिन वहां पे जो चौकीदारी कर रहे हैं और वहां पे जो इस पूरे चाक चौबंद होके इस पूरे प्रबंध को देख रहे हैं वो डीके शिवकुमार है। डीके शिवकुमार खुद ही पोलिंग एजेंट बने हैं और वो पोलिंग एजेंट का रोल महत्वपूर्ण ये होता है कि वो अंदर वो रहता है और वो वोट देखता है कि किसने किसको, उसको वोट दिखाना होता है, तो वो खुद अपनी देखरेख में कर रहे हैं वहां पे। हालांकि कल मैं बेंगलोर था और मैं मुझे मुझे एक एमएलए बीजेपी Congress के मिले थे, वो थोड़ा खिन्न थे इस बात से कि भाई ये कौन सा मामला है कि सब लोगों को कहा गया है कि रात में आके होटल में सोइए और फिर वहीं से जाइए। तो आ, मेरे ख्याल में एहतियात ज्यादा जरूरी था, वो एहतियात दिख गया। उत्तर प्रदेश में क्यों गए हैं, कैसे गए हैं, वो वो कारण के बहुत ऐसा नहीं कि आपको समझ ही नहीं आया क्यों नहीं गए, क्यों गए हैं। आ, लेकिन कर्नाटक में पूरी तैयारी है डीके शिवकुमार की, और एक तरह से डीके शिवकुमार का इस तरह के मैनेजमेंट का टेस्ट भी रहता है। हिमाचल प्रदेश में अभिषेक मनु सिंघवी Congress के कैंडिडेट थे और हर्ष महाजन बीजेपी ने उतार दिया था, एक ही सीट है। हर्ष महाजन हालांकि पुराने कांग्रेसी हैं, तीन चार बार शायद विधायक रह चुके हैं। 2022 में इलेक्शन से जस्ट पहले वो बीजेपी में गए थे।
वहां पे कुछ अड़-, कुछ अड़तीस, अ, अड़सठ सीटें हैं, पैंतीस पर बीजेपी जीत, अम, उस पिछला जो इलेक्शन हुआ तो उसमें चालीस पे बीजेपी जीती थी, पैंतीस वोट जिसको मिल जाएंगे वो जीत जाएगा। चालीस बहुत कंफर्टेबल नंबर था क्योंकि बीजेपी के पास पच्चीस नंबर थे और तीन उसके इंडिपेंडेंट थे। लेकिन जैसी खबरें आ रही वहां क्रॉस वोटिंग हुई है। सुक्खू साहब कह रहे हैं कि वो बहुत कॉन्फिडेंट हैं कि क्रॉस वोटिंग के बाद भी उनका कैंडिडेट जीत जाएंगे। लेकिन मेरे हिसाब से अगर वहां Congress पार्टी का कैंडिडेट हारता है तो Congress पार्टी को भी विचार करना पड़ेगा कि सुक्खू, देखिए सुक्खू जी का दो पार्ट होते हैं, जो, जो लीडर है उसको अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन भी चलाना है और उसको पार्टी को भी लीड करना है। तो अगर उस प्रबंधन, क्योंकि आपके पास सारे तंत्र हैं वहां के, अगर इस प्रबंधन में सुक्खू जी चुके हैं तो उसका मुझे लगता है कि थोड़ा, अ, Congress को देखना होगा। मैं अंतिम बात कह के इसको खत्म करूं, कैंडिडेट की बात भी मैं कर रहा था। आलोक रंजन जी कोई इंस्पायरिंग कैंडिडेट नहीं थे, मतलब व्यक्तिगत रूप से आलोक रंजन जी और संजय सेठ में किसको चुनना है वो जरा मुश्किल सिलेक्शन होगा, लेकिन आलोक रंजन जी क्यों उनको भाई, वो क्यों Rajya Sabha जाएंगे, मुझे एक कारण बता दिए भाई। संजय सेठ का तो कारण मुझे फिर भी समझ में आता है, पैसा देते रहते हैं, पैसे का प्रबंध करते रहते हैं, इलेक्शन साधन चाहिए। आलोक रंजन जी कौन सा काम किए हैं? पूरे समय ब्यूरोक्रेट है, उन्होंने, उनका कोई भी आपको ऐसा कारनामा याद है कि उन्होंने बहुत बड़ा भ्रष्टाचार खत्म कर दिया, उन्होंने कोई आमूल चूल परिवर्तन कर दिया? तो मुझ-, मेरे हिसाब से आलोक रंजन अगर हार जाना है तो उसमें आंसू बहाने की कोई जरूरत नहीं है। इस तरह के कैंडिडेट्स को ना पार्टीज को, को देना चाहिए और ना इस तरह के कैंडिडेट्स को। हालांकि मैं कोई ये नहीं कह रहा हूं संजय सेठ ठीक है, लेकिन संजय सेठ ने अपनी यूटिलिटी कम से कम पैसा देने के की है। और कैंडिडेट अभी क्या हो गया ना कि हर पार्टी हम जिसको बनाएगा उसको हम दे देंगे। थोड़ा अगर एमएलए एमएलए से भी बात कर लिए होते Akhilesh Yadav, थोड़े ऐसे व्यक्ति को दिए होते जो पॉलिटिकल था, जो उनके बीच का होता, तो इतनी बुरी स्थ-, मतलब ऐसी स्थिति भी नहीं आती। अब दूसरी बात, क्यों बीजेपी तीन सौ सत्तर सीट और पचास परसेंट वोट चाहती है? देखिए सीधी सीधी बात यह है कि जो, जो दो चीज को ड्राइव कर रही हैं, एक तो Congress ने उन्नीस सौ चौरासी में चार सौ चौदह सीट और करीब सैंतालीस परसेंट वोट प्रा-, प्राप्त किए थे। अब मोदी जी का एक टारगेट है ना कि मैं चार सौ चार सीट, चौदह सीट वो पहले ही गिव अप कर दिए, वो जानते हैं कि ये सीटें नहीं आ सकती उनकी, इसलिए उन्होंने गिव अप कर दिया। लेकिन सैंतालीस परसेंट वोट जो Congress का आया था, टू बी प्रिसाइज forty six point eight six percent, उनका ये वो है कि इसको किसी तरह से मैं पार कर जाऊं। एक कारण और है, बार-बार एक ऑपोजिशन की तरफ से एक नैरेटिव सेट होता है कि भाई इनको तो पैं-, छत्तीस सैंतीस परसेंट वोट मिले हैं, करीब तिरसठ चौसठ परसेंट वोट तो इनके अगेंस्ट हैं। तो मोदी जी उस, उस नैरेटिव को भी, अ, रोकना चाहते हैं कि नहीं नहीं, मैं, मैं बिल्कुल फिफ्टी परसेंट मेजोरिटी का पीएम हूं, मेरे अगेंस्ट चौसठ परसेंट लोग नहीं है। अ, मुझे एक चीज ये लग रही है कि इस पूरे उसमें थोड़ी दिक्कत क्या है, वो मैं एक बहुत रन डाउन बहुत जल्दी से इसलिए कर दे रहा हूं कि वो हो जाने के बाद भी ये जो 50 परसेंट से ज़्यादा वोट आए हैं पिछले 2019 इलेक्शन में, ये सारे हिंदी हार्टलैंड के हैं, कर्नाटका छोड़ के। अरुणाचल और अरुणाचल दो प्रदेश जो हैं नॉर्थ ईस्ट के, अरुणाचल में 58 परसेंट था, चंडीगढ़ छत्तीसगढ़ में 51 परसेंट था, गोवा में 51 परसेंट था, दिल्ली में 57, गुजरात में 62, हरियाणा में 58, हिमाचल में 69, झारखंड में 51, कर्नाटका में 51, मध्य प्रदेश 58, राजस्थान 58, यूपी 49.56, त्रिपुरा 49.03, उत्तराखंड 61 परसेंट। ये ज्यादा आप देखेंगे तो हिंदी हार्टलैंड है। अब क्या हो रहा है कि हिंदी भाषी राज्यों का के बीच ही ये मिला है। मुझे जो खतरा ये लगता है कि जब ये fifty percent fifty percent fifty percent कर रहे हैं तो कर्नाटक से कोई इनको बढ़त मिलने नहीं वाली, दक्षिण के राज्य में कुछ है। ये कंसंट्रेट ये कर रहे हैं कि इनको इधर के राज्यों में और परसेंटेज वोट मिले, लेकिन वो मैं उसको एक दूसरे ढंग से देख रहा हूँ, वो थोड़ा खाई भी चौड़ी होती हुई दिखाई दे रही। देखिए, फेडरल स्ट्रक्चर में राज्यों को आप 50 परसेंट वोट लेके ये मनमानी करने लगे, जहां जबकि मेजोरिटी राज्य में आपकी स, मतलब आपकी सरकार या आपका वो वोट उस तरह का मैंडेट आपको नहीं है, वो थोड़ा ठीक नहीं होगा। आ, क्योंकि सारे जो लोग, अब क्यों हो रहा है, एक डर सबको यह है कि अगर मोदी जी के 50 परसेंट से ऊपर वोट आ गए और सीटें भी आ गई, तो वो जो सारे लोकतांत्रिक विरोधी काम जो अभी तक वो धीरे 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 हो रहे थे, चाहे वो तमाम काम है, और दूसरा ईडी सीबीआई का जिस तरह का दुरुपयोग है, वो सारी चीजों में और गति आ जाएगी। अब अंतिम बात, जयशंकर जी और निर्मला सीतारमन जी को क्यों निपटाना चाहती है बीजेपी? ये निपटाना मैं इसलिए बोल रहा हूं कि निर्मला सीतारमन जी और 2022 को इलेक्ट हुई थी राज्यसभा, अभी छह साल है, और जयशंकर जी 2019, अभी उनका 2025 तक कार्यकाल है। अब ऐसी खबर आई है आज कि वो ये दोनों लोगों को मनोज मनोहर जोशी के हवाले से उन्होंने हुबली में बयान दिया है कि दोनों लोग इलेक्शन लड़ेंगे लोकसभा, और ये कर्नाटक से इलेक्शन लड़ेंगे। अब मुझे ऐसा लगता है बहुत अच्छी खबर है मेरे हिसाब से, क्योंकि इस तरह के लोगों को लोकसभा ही इलेक्शन लड़के जाना चाहिए, और खास करके जो मुख्यमंत्री होते हैं। लेकिन मुझे लगता है जो पहला पार्ट इनको इलेक्शन लड़ने से पहले कितने बूथ होते हैं, कितने वोटर होते हैं, कैसे वोट पड़ते हैं, इससे पहले जो पहला पार्ट निर्मला सीतारमन जी को और जयशंकर जी को पढ़ना चाहिए, एक्स्ट्रा क्लास लेके या ट्यूटर या ट्यूशन लगा के, वो विनम्रता का पढ़ना चाहिए। जितनी एरोगेंसी, जितनी मतलब लोगों के प्रति वो उस तरह का भाव रखते हैं ये दोनों लोग, उसको जरा ठीक करने का पहला काम वो शुरू कर दें। बॉडी लैंग्वेज, लोगों के प्रति जिस तरह के भाषा, वो सब ठीक कर दें। कभी कभी मुझे ये लगता है कि क्या मोदी जी इन दोनों को इसलिए लोकसभा कर रहे हैं कि wants to get rid of them, क्योंकि भाई इनके पुराने वो हैं, इन्हीं की इन्हीं की पिक है, ये कोई अमित शाह या किसी और की पिक नहीं है, इनके बिल्कुल ट्रस्टेड लोग हैं। कैसे कहें कि इनको कैसे हटाएं, तो हटा नहीं सकते तो बेस्ट है कि लोकसभा भेज दो, हार जाएंगे तो अपने आप ही चले जाएंगे। हालांकि दोनों का कार्यकाल रहेगा Rajya Sabha. दूसरा मुझे, क्योंकि मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि कर्नाटका से ही क्यों लड़ाया जा रहा है भाई। एस जयशंकर साहब तमिलियन, निर्मला सीतारमन जी तमिलियन, एस जयशंकर साहब गुजरात से, निर्मला सीतारमन जी मान लीजिए कर्नाटका से, लेकिन ये ये सब लोग तमिलियन होने के बाद कर्नाटका में क्यों जा रहे हैं? उसका एक कारण तो यह है कि नॉर्थ में ये लोग कहीं जीत नहीं सकते हैं, साउथ में कर्नाटका छोड़ के और कोई ऐसी स्टेट इनके पास नहीं है जहां से, हालांकि तेलंगाना से इनको लड़ना चाहिए निर्मला सीतारमन जी को, या आंध्र प्रदेश से, लेकिन कोई सेफ सीट नहीं है। कर्नाटका इनको ऐसा लगता है कि थोड़ा इनका स्ट्रांग होल्ड है बीजेपी का, तो वहीं से लड़ाने की बात है। मेरे हिसाब से ये अच्छी परंपरा है, और खास करके जो देश का वित्त मंत्री हो, जो देश का विदेश मंत्री हो, वो पीपल्स लीडर होना चाहिए, वो जनमत से लोक लोकसभा में चुन के आने वाला व्यक्ति होना चाहिए, ना कि नामित व्यक्ति, क्योंकि फिर उसका पॉलिटिकल वेट नहीं रहता है। और बहुत से डिसीजंस, बहुत सी मीटिंग में जब वो बैठता है तो वो बहुत लाइट वेट के रूप में बैठता है। तो अच्छी परंपरा की शुरुआत, लेकिन आ, इन लोगों को अगर इन्होंने कई पाठ नहीं सीखे तो चुनाव चुनाव का रास्ता जो होता है ना, वो इतना आसान नहीं है। तो आटे दाल का भाव मालूम पड़ जाएगा। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।